कोई सड़ाब बेचते हुए या कोई सड़ाब का स्टॉक रखते हुए अगर कोई पता चलता है तो उसकी गुप्त सूचना सरकार को दें सरकार उसको करवाई करेगी और आपती पहचान आइडेंटिपी भी गुप्निय रखी जाए इसके कौन सी अप्रत्यासित बात है उनक कोई जिम्मेदारी तो नहीं दी गई है कि आप नहीं कडिए गात करवाई हो या आपको भर मतलब महीने में या साल में इतना के पकड़वाना है तो जो सरकार एक सामान जिम्मेदार नागर्श से उमीद करती है वो सिक्षकों से उमीद करना ये तो अतिस्व भाविक बात ह देख रहे हैं विधान परचद में सिक्षकों से सराब खोजने की बात को ले करके मुद्दा उठाया गया जिसको ले करके विजय चौधरी ने बेखुबी से जवाब दिया है उन्होंने साब तोर पर कहा है कि हमने सिक्षकों को कोई निर्देश नहीं दिया था एक जागर प्रुद्ध को का काफी मामला उठाया सरावला वी पत्र हुआ था उसको ने कड़ी मामला मानिये कर दो कि विजय निर्देश निर्देश ने पताया कि वे से राज्य सरकार ने इस रुदेश के सभी जागरूख नागडिकों से अपील कि आप लोग के मध्यम से ही बताया भी जाता है कि अगर कि नहीं को कोई सडाब पीते हुए कोई सडाब बेचते हुए या कोई सडाब का स्टॉक रखते हुए अगर कोई पता चलता है तो उसकी गुप्त सूचना सरकार को दे सरकार उसको करवाई कर और आपकी पहचान आइडेंटिटी भी गोपनिय रखी जाईगा। उस क्रम में सिख्षा विवाग ने भी अपने सिख्षकों को ये कहा, कि भाई आपके यहां भी सिख्षा समिति होती है, जिसमें समाज के जागलूप लोग रहते हैं, आप उनसे भी सरकार के इस अपील को तोहडा दीजिए, जो अगर कोई आपको शडाप पीते, बेचते, स्टॉक रखे, नजर आता है, तो उसकी कूचना दे दीजिए, आपकी पहचान गूपनिय रहेगी, इसमें कौन सी अप्रत्यासित बात है, उनकी कोई जिम्मेदारी तो नहीं दी गई है, कि आप नहीं करती है, वो सिक्षकों से उमीद करना, ये तो अतीस वाविक बात है, इसमें क्या गलता है, सर निर्देश को लेकर